तो अभी हमने ऑटो कर लिया है और ऑटो का फेयर है 210 रुपये। यहाँ पे ये पर्ची चेक होगी, जो वहाँ काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है, बहुत लंबी लाइन लगती है। अल्टीमेट व्यू जिसे बोलते हैं ना। टिकट हमने ऑनलाइन करा लिए थे। तो फ्रेंड्स, एक नए फ्रेश व्लॉग में आपका स्वागत है। आज हम मौजूद हैं कटरा में और श्री माता वैष्णो देवी यात्रा पर हम लोग आज जाने वाले हैं। फाइनल पैकिंग हो गई है। ये दो बैग हम नीचे छोड़ जाएंगे आज क्लॉक रूम में और ये वाला बैग लेकर जाएंगे। मिस्टी अभी सो रही है, सब नहा लिए हैं, फिट हैं। सुबह के अभी 9:30 बज रहे हैं। अभी भी ये हमने डिसाइड नहीं किया है कि हम पुराने मार्ग से जाएं या ताराकोट वाले से। ये अब निकलेंगे बाहर, मौसम देखेंगे, क्योंकि आज वेदर फोरकास्ट हम चेक कर रहे थे, थोड़ी बारिश की संभावना है। तो ऐसे में ताराकोट वाला मार्ग ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि वो पूरी तरह से टीन शेड से कवर्ड है, तो बारिश से हम वहाँ बच जाएंगे। फ़िलहाल अभी यहाँ से चेकआउट करते हैं, निकलते हैं होटल से और फिर आगे की अपडेट आपको देते रहेंगे। तो अभी हम लोग बाहर आ गए हैं रूम से, चाय वगैरह पियेंगे, उसके बाद हम अपनी यात्रा करेंगे। वहाँ बस स्टैंड के पास में ही मौजूद है और चाय पियेंगे अभी। क्यों मिष्टी? मिष्टी दूध पिएगी? दूध दूध या चाय? <laughs> दूध। यहाँ पे बहुत सारे काउंटर बने हुए हैं, चाय, कॉफ़ी, ब्रेकफास्ट कुछ भी आप ले सकते हैं। तो अभी हम लोग यात्रा के लिए निकल रहे हैं। इधर है यात्रा पंजीकरण काउंटर। अगर आप ऑनलाइन यात्रा पर्ची लेकर नहीं आए हैं तो यहाँ पर यात्रा पर्ची निकलवा सकते हैं, जो पूरी तरह से फ्री है। मेन बस स्टैंड के पास में ही ये काउंटर मौजूद है और ठीक उसके बराबर में टूरिस्ट रिसेप्शन सेंटर है। और इस मेन चौराहे पर भी ऑटो स्टैंड है। यहाँ से ऑटो सनी दरवाजे तक, यानी जो पुराने रास्ते से जाना चाहते हो तो बाणगंगा के लिए भी यहाँ से ऑटो मिल जाएगा, और अगर आप ताराकोट मार्ग से जाना चाहते हो तो उसके लिए भी ऑटो मिल जाएगा। यह है मेन कटरा सिटी का चौराहा। हाँ, ताराकोट मार्ग पे जाना है। कितने रुपए?
210।
210, 200 ही ले लेना।
160 ऑटो का पुराने का 10 रुपये का पर्ची लगता है।
पुराने रास्ते का कितना?
160।
160।
नया का 210। आजकल प्रीपेड सिस्टम है सर।
अच्छा,
नए से पुराने से?
नहीं सर, कोई दिक्कत तो नहीं नए पे?
ज़्यादातर तो लोग पुराने रास्ते से ही जाते हैं ना।
हाँ हाँ,
चलो हम नए से जाएंगे, वापस पुराने से आ जाएंगे। तो अभी हमने ऑटो कर लिया है और नए वाले रास्ते से हम यात्रा करने वाले हैं। ऑटो का फेयर है 210 रुपये, और अगर आप पुराने रास्ते से जाना चाहते हैं यानी वाया बाणगंगा दक्षिणी दरवाजे से, तो 160 रुपये ऑटो फेयर है। ये है जी रास्ता, ये बस स्टैंड, और ठीक उसके बराबर से ये वाला रोड लेकर जाएगा हमें ताराकोट मार्ग की ओर। तो मिष्टी चल रहे,
हाँ चलो।
जय माता दी बोलो, जय माता दी।
जय माता दी।
आप भी जय माता दी बोलिए, कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिए। और शुरू करते हैं अब श्री माता वैष्णो देवी यात्रा। सामने मौजूद है निहारिका कॉम्प्लेक्स, मतलब कटरा में बस स्टैंड के पास में ही सारी सुविधाएं मिल जाती हैं, चाहे वो रुकने से संबंधित हो, चाहे फूड से संबंधित हो, या taxi stand, bus stand, auto stand, सब पास पास में है। तो मेन बस स्टैंड के आसपास में रुकने का बहुत फ़ायदा होता है।
जीतो का मंदिर है, चामुंडा माता का मंदिर है कटरा में, लोकल साइड से।
अच्छा, लोकल साइट से आप करा सकते हो?
हाँ हाँ, ऑटो का पड़ जाता है कोई 800 रुपये सर आना जाना।
कितना चार्ज लोगे? पूरा
चार मंदिर घुमा के कटरा छोड़ेंगे।
तो चार मंदिर है, उसके अलावा और कुछ भी है?
और देवा माई है वो अलग रूट में पड़ेगा। श्रीधर मंदिर है माता का, जहाँ कन्या पूजन किया था ना कटरा में, उसका मंदिर है सर।
अच्छा अच्छा, वो उसका चार्ज कितना है?
उसका पड़ जाता अगर पूरा घूमना पड़ता है ना सर। देवा माई हो गया जैसे 15 किलोमीटर है जो माता का दूसरा स्थान है ना, बाबा धनसर इस रास्ते पे भी है, श्रीधर पैंसर रोड पे पड़ा, वो कोई 1000 रुपया खर्चा आ जाता है सर।
हाँ हाँ हाँ, कंप्लीट टूर का चार मंदिर जो बताते हैं वो प्लस ये सब।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो माता वैष्णो देवी यात्रा के साथ साथ अगर आप कटरा की कुछ लोकल साइट्स भी घूमना चाहते हैं तो आप ऑटो के थ्रू घूम सकते हैं। 800 से 1000 रुपये पूरा पैकेज का किराया है। अगर हमें समय मिला तो हम भी ऑटो के थ्रू यहाँ के आसपास की कुछ साइट को कवर करेंगे, जो आपको इस सीरीज में देखने के लिए मिलेगा। ये जो आप सामने रास्ता देख रहे हैं सीधा जो जा रहा है, ये रास्ता जाता है शिव खोड़ी के लिए, और हमने ले लिया यहाँ से राइट टर्न, और ये रास्ता हमें लेके जाएगा ताराकोट मार्ग के स्टार्टिंग पॉइंट पर। सामने कुछ ऑटो रिक्शा खड़े हुए हैं, यानी हम लोग पहुंच चुके हैं लगभग। ये आ गया prepaid counter auto rickshaw stand पर, और ये आ गया वो पॉइंट जहां से हम पैदल यात्रा शुरू करेंगे।
यहाँ पे भी ना बच्चों के लिए जो ट्रॉली चलती हैं वो मिल जाएंगी। खच्चर, घोड़े, पोनी या पालकी यहाँ पर नहीं चलते हैं। तो फाइनली हम लोग पहुँच गए हैं ताराकोट मार्ग के स्टार्टिंग पॉइंट पर। मेरे पीछे है यात्रा पर्ची काउंटर, जहाँ पे ये पर्ची चेक होगी जो हमने ऑनलाइन करा ली थी। तो अभी आगे बढ़ेंगे और पूरा यात्रा ट्रैक आपको दिखाएंगे, कैसी कैसी सुविधाएं हैं, क्या क्या आपको देखने के लिए मिलेगा, कहाँ कहाँ क्या क्या चेकिंग होती है, सब चीज़ें आपको दिखाएंगे। कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखिएगा ज़रूर। और ये यात्रा आपके लिए बहुत शानदार रहेगी। आपको घर बैठे हम श्री माता वैष्णो देवी धाम की यात्रा कराएंगे। चलिए चलते हैं आगे, पर्ची को वेरीफाई कराते हैं और फिर आगे बढ़ेंगे। जो सामने बिल्डिंग है यही है श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड की वो बिल्डिंग जहां पर यात्रा पर्ची स्कैन की जाती है, सामान को स्कैन किया जाता है, उसके बाद हम यात्रा शुरू करेंगे। और ये है सार्वजनिक घोषणा केंद्र, कुछ भी अगर अनाउंसमेंट आपको करवाना है यहाँ से करवा सकते हैं।
यात्रा पर्ची वेरीफाई हो गई, स्कैन हो गया, सामान सब स्कैन हो गया, आगे बढ़ गए। अब हम निश्चिंत हो गए माता वैष्णो देवी यात्रा पर जाने के लिए। और मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि हम नए रास्ते से क्यों जाते हैं ऊपर, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर टाइम नहीं लगता है यात्रा पर्ची वेरीफाई कराने में, अपने लगेज को स्कैन कराने में बिल्कुल वक्त नहीं लगता है। जबकि बाणगंगा पर जो चेक पोस्ट बनाई गई है वहाँ काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है, बहुत लंबी लाइन लगती है। इसलिए हम कोशिश करते हैं कि भवन पर जाते वक्त नए रास्ते से जाएं और वापस आते वक्त पुराने रास्ते से जाएं। वैसे तो मान्यता ये है कि स्टेप बाय स्टेप एक एक जगह को दर्शन करते हुए जाना चाहिए, लेकिन मैं खुद 7वीं 8वीं बार यहाँ आ रहा हूँ, तो हम कोशिश करते हैं कि नए रास्ते से इजीली पहुँच जाएं, उसके बाद रिटर्न उधर से आ जाएं। ये देखिए रास्ता ताराकोट मार्ग वाला रास्ता है, खाली पड़ा रहता है, बहुत कम लोग इधर से जाते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आपको पैदल चलना है ना तो ताराकोट मार्ग से जाइए और वापस पुराने वाले रास्ते से आ जाइए, तो आपको यात्रा में बहुत आसानी हो जाएगी। क्योंकि पैदल चलते वक्त थकावट होती है, सांस फूलती है, तो वो सब दिक्कत कम होगी। हेलीकॉप्टर भी चल रहे हैं यहाँ पे। तो ताराकोट मार्ग पर हम लोग मौजूद हैं, रास्ता एकदम खाली है, बहुत अच्छा लग रहा है पैदल चलते वक्त। दूसरी बात, पूरा ही रास्ता ना ये टीन सेट से कवर्ड है, यानी बारिश वगैरह के मौसम में पूरी तरह से आप सुरक्षित रहेंगे पैदल चलते वक्त। और आप फैमिली को लेकर आ रहे हैं और मन है कि आपको पैदल ही यात्रा करनी है तो ये वाला रास्ता सबसे बेस्ट है, क्योंकि भीड़ नहीं है। घोड़े, पौनी, खच्चर ये सब की भीड़ बहुत ज़्यादा हो जाती है और पुराने वाले रास्ते पे खड़ी चढ़ाई है तो दिक्कतें होती है पैदल चलने वालों को। तो हम इसी रास्ते से जाएंगे और वापस आएंगे पुराने रास्ते से। तो चलिए, जय माता दी। जय माता दी जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में, क्योंकि ये सीरीज बहुत शानदार रहेगी, बहुत इंफॉर्मेटिव रहेगी अगर आप माता वैष्णो देवी यात्रा पर आने वाले हैं। चलिए चलिए हमारे साथ माता वैष्णो देवी यात्रा पर। दो दे दो। तो ये यहाँ से लाठी वगैरह भी मिल जाती है 20 रुपये की एक। अगर आपको चलने में दिक्कत है तो आप ये ले सकते हैं।
ये लो।
पकड़ना। माता रानी की चुन्नी ना ले और यात्रा कैसे हो जाएगी, ये तो हो नहीं सकता। हमारी मिस्टी ने तो माता रानी की चुनरी बांध ली है और अब चले।
मान
वो बहुत खुश हो रही है, बहुत खुश हो रही है चुनरी बांध कर।
आगे चले।
<laughs> चलिए जी। अच्छा, यहाँ ना इस तरह की लगेज वाली गाड़ियाँ चलती हैं, तो कभी कभी ये लोग ना पैसेंजर को बिठा लेते हैं, ये अपने चार्जेस लेते हैं। अगर आप सीनियर सिटीजन हैं या चलने में दिक्कत है तो आप इस तरह की गाड़ी आपको यहाँ पर मिल सकती है। यहाँ भी बहुत सारी दुकानें हैं, कुछ ख़रीदारी करनी है आपको तो चाय, कॉफ़ी, मैगी। ताराकोट मार्ग पर भी जगह जगह ना दुकानें वगैरह बनी हुई हैं। अगर आपको चाय, कॉफ़ी, मैगी कुछ खाना है तो वो आपको मिल जाएगा। लेकिन पुराने मार्ग पर बहुत ज़्यादा दुकानें हैं तो उसकी तुलना में कुछ बहुत कम है, लेकिन फिर भी सफिशिएंट है। लेकिन रास्ता अच्छा है, स्मूथ है, आसानी से आप पैदल चल सकते हैं। आप देख ही रहे होंगे रास्ता लगभग खाली है। यही खास बात है नए ताराकोट मार्ग की। तो कैसा लग रहा है? दिक्कत तो नहीं?
फिलहाल तो दिक्कत तो कुछ नहीं है, बस चल रहे हैं।
<laughs> मिष्टी को अच्छा लग रहा है
हाँ, मिस्टी को रुक रहे हैं तो फिर मिस्टी रो रही है।
तो इसलिए धीरे धीरे चल रहे हैं। और यहाँ ना टॉयलेट वगैरह की भी फैसिलिटी है, लेडीज़ टॉयलेट, जेंट्स टॉयलेट सब यहाँ अवेलेबल हैं। काफ़ी नीट एंड क्लीन टॉयलेट बने हुए हैं। और यह है पूरा व्यू जहाँ से हम आए हैं। और उधर चल रहा है हेलीकॉप्टर, इधर बना हुआ है लेडीज़ टॉयलेट। तो सुविधाएं सारी हैं, वॉशरूम से लेकर खाने पीने तक की सब सुविधाएं हैं इस ट्रैक पर भी। जय माता दी। चल रहे हैं अभी। तो अभी हम 2 मिनट के लिए यहाँ पर बैठ गए हैं क्योंकि मिस्टी हमारी दूध पी रही है, तो ऐसे ही थोड़ा थोड़ा रुकते हुए आगे चले जाएंगे। मिस्टी दूध पी ले फिर आगे बढ़ेंगे। जय माता दी।
कुछ इस तरह की मालवाहक गाड़ियाँ यहाँ चलती रहती हैं। मिष्टी मिष्टी दूध पीते पीते सो भी गई। अभी हम ताराकोट मार्ग पर मौजूद एक छोटे से खूबसूरत से पार्क के पास पहुंच चुके हैं। बहुत सुंदर ये पार्क बनाया गया है, मेरे पीछे आप देख भी रहे होंगे। थोड़ी देर आप यहाँ पर बैठ सकते हैं, रिलैक्स कर सकते हैं और माता वैष्णो देवी यात्रा के इन खूबसूरत नज़ारों को देख सकते हैं। यहाँ बैठ के आप अपनी थकान दूर कीजिए। सीटिंग अरेंजमेंट यहाँ बना हुआ है, बहुत खूबसूरत जगह है। अभी हम आगे बढ़ रहे हैं। इस पॉइंट से, इस पार्क से करीब 600-700 मीटर की दूरी पर लंगर आ जाएगा, जो माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड द्वारा ही चलाया जाता है। वहाँ भी आपको लेकर चलेंगे। तो जय माता दी ज़रूर लिखिएगा और हमारी माता वैष्णो देवी यात्रा की इस सीरीज को पूरा देखिएगा, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मिष्टी हे, ये देखिए कटरा कितना सुंदर लग रहा है यहाँ ऊपर पहाड़ों से। ये देख रहे हैं आप पूरा शहर, ये कटरा है। ताराकोट मार्ग से कटरा का ये बहुत खूबसूरत नज़ारा। और वहाँ दूर आसमान में हेलीकॉप्टर भी उड़ रहा है, अगर आप देख पा रहे हैं वीडियो में। ये है वो रास्ता जहाँ से हम आए हैं और इधर हमें जाना है। क्या हुआ मिष्टी, क्या हुआ मिष्टी, मिष्टी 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 मिष्टी, हंस रही है। जय माता दी बोल दो
जय माता दी।
भाई। देखो मिष्टी भी जय माता दी बोल रही है, तो आप लोग भी ज़रूर बोलिए कमेंट बॉक्स में। आगे बढ़ रहे हैं अभी हम लोग। ये जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी। चलते जाओ तुम मत देखो अपने पाँव के छालों को। यही यात्रा है श्री माता वैष्णो देवी धाम की। रास्ता बहुत अच्छा है, इसीलिए मन करता है बार बार कि हम लोग ताराकोट मार्ग से ही पैदल ट्रैक करते हैं। ये देखिए यहाँ से कितना खूबसूरत व्यू दिख रहा है।
ये भी माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड की ही बिल्डिंग है, है क्या वो समझ नहीं आ रहा है क्योंकि कोई बोर्ड वगैरह यहाँ नहीं लगा हुआ है और लॉक भी लगा हुआ है।
और ताला भी लगा हुआ है।
लेकिन यहाँ से कटरा का बड़ा सुंदर नज़ारा देखने के लिए मिल रहा है। फ़ोटो वगैरह क्लिक कराने हैं तो बढ़िया जगह है ये। तो जी फ़ोटो क्लिक करें क्यों इसकी एक फ़ोटो, एक फ़ोटो है ये।
हाँ हाँ।
जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी। मिष्टी का फोटो, स्माइल मिष्टी स्माइल। चलिए जी चलते हैं, चलो। यहाँ तो ताला लगा हुआ है और यहाँ से ना अर्धकुंवारी मंदिर भी हमें दिखाई दे रहा है, वो वहाँ सामने आप देख पा रहे होंगे, जूम करके दिखाता हूँ। ये है जी अर्धकुंवारी मंदिर। यहाँ पे अभी हमें पहुँचना है पहले, उसके बाद आगे तो जाना ही है। यहाँ से थोड़ी दूरी पर लंगर आ जाएगा, लंगर का प्रसाद भी लेंगे, दिखाएंगे आपको वो सभी जगह। वीडियो अच्छी लग रही है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आपकी फैमिली में अगर कोई माता वैष्णो देवी यात्रा पर आने वाला है या दोस्त, उनके साथ शेयर ज़रूर करिएगा। वहाँ से देखो मिष्टी आ रही है, उसकी मम्मी आ रही है। मिष्टी कैसे पीछे रह गए? निन्नी आ रही है। <laughs> मिष्टी मुस्कुरा रही है, मंद मंद मुस्कान मिष्टी के चेहरे पर देखने के लिए मिल रही है हमें यहाँ पे। <laughs>
बाय बाय, जय माता दी, जय माता दी।
जय माता दी, बाय बाय, नहीं जय माता दी। सामने एक और शौचालय आ गया है, फ्री सर्विस है, लेकिन यहाँ से भी व्यू बहुत बढ़िया दिख रहा है। यह है टॉयलेट, लेडीज़ जेंट्स दोनों हैं, लेकिन यहाँ से कटरा का व्यू अल्टीमेट अल्टीमेट व्यू जिसे बोलते हैं ना, वो आप यहाँ से देख पाओगे। आ जाओ तो वॉशरूम वगैरह सब है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको इस रोड पर भी, इस रास्ते पर भी। यहाँ से 400 मीटर की दूरी पर आ जाएगा अब लंगर, बोर्ड लगा हुआ है। और पीने के पानी के लिए भी जगह जगह पॉइंट बने हुए हैं। ये नॉर्मल वाटर है, RO water भी जगह जगह मौजूद है। आगे चलते हैं।
वो
यहाँ ना नीचे कुछ घर बने हुए हैं जहाँ लोग रहते होंगे।
कितने किस्मत वाले हैं ये लोग जिनको श्री माता वैष्णो देवी धाम में यात्रा ट्रैक पर रहने का मौका मिल रहा है, जहां उनके घर बने हुए हैं।
त्रिकुटा पर्वत के बीच में।
बिल्कुल त्रिकुटा पर्वत के बीच में, ऊपर वहाँ अर्धकुंवारी मंदिर और नीचे यहाँ इन लोगों के घर बने हुए हैं। कितने लकी लोग हैं, है ना। तो हम लोग पहुँच चुके हैं ताराकोट पर। यहाँ पर लंगर का प्रसाद लेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। बहुत खूबसूरत ये जगह है, बहुत खूबसूरत माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड द्वारा चलाया जाने वाला ये लंगर स्थल है। यहाँ से अर्धकुंवारी 4.25 किलोमीटर के आसपास रह जाता है। ये है माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड का लंगर ताराकोट में। बहुत खूबसूरत है, सीटिंग अरेंजमेंट बहुत सिस्टमेटिक है, सब कुछ बहुत शानदार। चलिए लंगर का प्रसाद ग्रहण करते हैं और आपको भी हम घर बैठे वर्चुअली माता वैष्णो देवी यात्रा करा रहे हैं। तो एक बार कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा। ये एपिसोड अच्छा लग रहा है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और बने रहिएगा इस पूरी वीडियो के साथ, इस पूरी सीरीज के साथ। अभी हम हैं श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड द्वारा चलाए जा रहे ताराकोट पर लंगर हॉल में। तो अभी लंगर में हम लोग प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे।
मिष्टी हलवा खा रही
प्रसाद खा रहे हैं, चलिए जी प्रसाद खा लेते हैं, फिर मिलते हैं आपसे।
लंगर में प्रसाद लेने के बाद बर्तनों को श्रद्धालुओं को स्वयं साफ करना पड़ता है। ये सिस्टम मुझे यहाँ का बहुत अच्छा लगा। बर्तनों की सफाई के लिए एक अलग एरिया है जहाँ पर 5 अलग अलग स्टेप में बर्तनों को साफ किया जाता है।
यहाँ मेडिकल यूनिट भी बनी हुई है ताराकोट मार्ग पर, तो किसी भी तरह की मेडिकल हेल्प की अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो वो भी मिल जाएगी। फ़िलहाल वेदर थोड़ा क्लाउडी हो गया है, हल्की हल्की बूंद पड़ रही हैं, बस बारिश नहीं होनी चाहिए वरना तो जाने में प्रॉब्लम हो जाएगी। जगह जगह डस्टबिन रखे हुए हैं, तो अगर आप लोग आते हैं तो डस्टबिन का यूज़ करें।
दोस्तों बारिश शुरू हो गई है यहाँ पे, अभी हम यात्रा मार्ग पर ही हैं। छतरी खुल गई है हमारी। वैसे तो टीन शेड पूरे रास्ते पर है, लेकिन कुछ जगहों पर टीन शेड नहीं है, तो वहाँ ये छतरी हम यूज़ कर रहे हैं। हैं मिष्टी हमारी सो गई है।
हाँ, हमारी तो कोई बात नहीं, लेकिन बच्चे की लिए ये चीज़ ज़रूरी होती है, हर चीज़ लेके।
हाँ हाँ, क्योंकि मिष्टी को हम नहीं चाहते वो बारिश में थोड़ा भी भीगे, इसलिए हम छाते वगैरह लेकर चले थे, क्योंकि वेदर फोरकास्ट हम देख चुके थे कि बारिश होने की संभावना है। थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है, बस यही एक प्रॉब्लम है जो हमें फेस करनी पड़ सकती है अगर ये बारिश नहीं बंद हुई। बस माता रानी से यही दुआ करेंगे कि ये बारिश बंद हो जाए, वरना बहुत दिक्कत हो जाएगी। अब जैसे ये है, यहाँ तक टीन शेड था, अब यहाँ टीन शेड नहीं है। अब मोड़ होने के बाद वहाँ पर टीन शेड है, तो इतने हिस्से में भीग जाएंगे, इसलिए इस छाते को यूज़ कर रहे हैं। आ जाओ जी। और अर्धकुंवारी अभी यहाँ से रह गया होगा 2.5 या 3 किलोमीटर के आसपास। हम 2 मिनट के लिए यहाँ पर रुके हुए हैं और अब मिष्टी मेरी गोद में आ गई है, दिखाते हैं। मिष्टी देखो देखो, ये आ गई मिष्टी मेरे पास। और अब हम मिष्टी को लेकर जाएंगे माता वैष्णो देवी यात्रा पर, भवन पर। मिष्टी पहली बार आ रही है, मैं तो कई बार आ चुका हूँ यहाँ पर, 7 या 8 बार आ गया हूँ, लेकिन हमारी मिष्टी पहली बार आई है। जय माता दी। अर्धकुंवारी करीब 1.5-2 किलोमीटर रह गया है अभी। जो पुराना वाला रास्ता है बाण गंगा चरण पादुका वाला, वो 2 किलोमीटर छोटा है इस रास्ते के कंपैरिजन में, लेकिन थोड़ा टफ भी पड़ता है वो। वहाँ देखिए सामने लिखा हुआ है अर्धकुंवारी 2 किलोमीटर। यहाँ एक रिफ्रेशमेंट यूनिट आ गई है, लेकिन जितने भी ये रिफ्रेशमेंट यूनिट है ना, सब में ताले पड़े हुए हैं। अर्धकुंवारी 2 किलोमीटर, तो 2 किलोमीटर रह गया अर्धकुंवारी यहाँ से। और समय हो रहा है अभी 1:45, 1:45 बज रहे हैं दोपहर के, और चल रहे हैं हम इस रास्ते पर। रास्ते में जितने भी रिफ्रेशमेंट यूनिट हैं उन पे सब पे ताले पड़े हुए हैं। सिर्फ एक लंगर चालू है ताराकोट वाला, और पीने के पानी की सुविधा है, वॉशरूम टॉयलेट वगैरह सब है, लेडीज़ जेंट्स दोनों लोगों के लिए। 2 किलोमीटर लंबा है पुराने मार्ग के कंपैरिजन में, लेकिन पैदल चलना उस वाले रास्ते के कंपैरिजन में थोड़ा इजी है, इसीलिए हम लोग आए थे, क्योंकि हमारे साथ हमारी मिष्टी है, थोड़ा सामान भी लेकर आए हम लोग, इसलिए। और फिर उधर भीड़ भी रहती है ज़्यादा।
पहुंच जाएंगे आधा घंटे में। अभी 2:10 हो रहे हैं दोपहर के। मज़ा आ रहा है हमें तो यात्रा करने में। और मौसम थोड़े बादल हो गए हैं, पीछे थोड़ी देर बारिश हुई थी लेकिन अभी बारिश रुकी हुई है, ये अच्छी बात है। चलिए चलते आगे, जय माता दी। अभी मिष्टी के लिए ना हमने ये गाड़ी कर ली है, अर्धकुंवारी तक जाना 1 किलोमीटर रह गया है, तो सबका भला होना चाहिए, हमारा भी और यहाँ काम करने वाले लोगों का भी।
अगर आप भी इस तरह की ट्रॉली लेना चाहते हैं बच्चों के लिए यात्रा के शुरुआत से ही, तो 550 रुपये चार्ज लगेगा। हमसे इन्होंने 120 रुपये लिए हैं। 1 किलोमीटर दूरी रह गई है अब सिर्फ अर्धकुंवारी की। फाइनली हम लोग अर्धकुंवारी के उस पॉइंट पर पहुंच चुके हैं जहां तक ये ट्रॉली वाले हमें छोड़ेंगे, और अर्धकुंवारी मंदिर भी यहाँ से थोड़ी ही दूरी पर है। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट एपिसोड में आपको आगे की यात्रा कराएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। माता रानी के भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, शेयर जरूर करिएगा। अभी के लिए बाय, जय माता दी।